अब हम आपको इंसानी गिद्धों की खबर बताते हैं। दरअसल बागपत में कुछ कपड़ा व्यापारी कफन चोरी करते थे और इसे चोरी करने के बाद वो इसे बेच दिया करते थे।
UP के बागपत के जनपद बड़ौत से एक ऐसी खबर सामने आई है जो ना आपने कभी सुनी होगी और ना देखी होगी। ऐसी शर्मनाक कहानी जिस पर आप भी विश्वास नहीं कर पाएंगे। बागपत पुलिस ने एक ऐसे गिरोह का पर्दाफाश किया है जो कब्रिस्तान और शमशान घाटों से कफन चोरी करते थे और सिर्फ कफन ही नहीं, मुर्दों के कपड़े चुराकर उन्हें बेचा करते थे। पुलिस के मुताबिक ये सभी लोग कपड़े के व्यापारी हैं जो कब्रिस्तान और शमशान घाट जाकर पहले मृतक के परिजनों के चले जाने का इंतजार करते थे और उनके जाने के बाद इस घिनौने काम को अंजाम देते थे। ये लोग कपड़े, कफन, चादर, शॉल सब कुछ चुराकर उसकी रीपैकिंग करते थे और फर्जी स्टिकर लगाकर नए के रूप में बेचा करते थे।
और उनसे इस टाइप के जो मृत व्यक्तियों के शमशान से चुराए हुए कपड़े और चादरें, गर्म शॉल और ग्वालियर कंपनी की कुछ रिबन और स्टिकर और जो ब्रांड ब्रांड के उसके लेबल, ये सब बरामद हुए हैं। इनके विरुद्ध सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्ज करके इनको जेल भेजा जा रहा है।
न्यूज़ टॉप नाइन रोज सुबह सात बजे और शाम सात बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।